सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो गढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम पेपर फर्स्ट लोजिकल रिजिनिंग में एक नया टोपिक करने वाले हैं जो अभी विसेंटिली एड हुआ है भारती दर्शन सास्तर में से पर्मान अब देखें पर्मान में से कई तरह के कोशन आए हैं और इनमें जो टोपिक है वो जैसे पर्तेक्स हो गय हैं और आगे जो हमारा दिसंबर का एक्जाम होने वाला है उसमें भी कई कोशन आने की संभावना है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो अगर अब चाहे तो हमारा पेड वाट्सप ग्रूप भी जोईन कर सकते हैं इसमें हम आपको 10 यूनिट हमें 10 सिफ्ट के टोपिक वाइज ओल्ड पेपर कोश्चन भी दे रहे हैं अगर किसी दोस्त को ये ग्रूप जोईन करना है तो आप हमें जल्दी से जल्दी मैसेज किजिए नमबर हमने नीचे दिया हुआ है तो सबसे पहले हम भारते दर्शन सास्तर में परमान की बात करत जिससे हमें ये पता चले की हाँ ये चीज बिल्कुल रियालिटी है और प्रैन को अगर इंगलिस में कहें तो anytime we're saying the वहасुरा किसी फिए परूफ हो ना जिससे हमें सही से पता चले कि ये बात इस तरह थी और ये चीज़ इस तरह से है तो परमान का मतलब मोटा मोटा देख तो यह होता है और परमान के अंदर परमान को सिद करने के लिए उसको सही तरीके से डिफाइन करने के लिए कई चीजों का हम यूज करते हैं उसके अंदर सब टोपिक आ जाते हैं जैसे प्रतेक्स हो गया अनमान हो गया उपमान हो गया सब्द हो गया अर्थपति हो गया सभी के बारे में भी हम पढ़ेंगे यहां पे हमने हिंदी में दिया हुआ है यह आप बिलकुल असानी से पढ़ सकते हैं अगर आप नोट्स बनाना चाहे तो बना सकते हैं और अब देखते दोस्तों सबसे पहला जो टोपिक आता है हमारा वह आता पर्तेक्स अब देखिए पर्तेक्स देखिए आपने कई बार देखा होगा सुना होगा कि पर्तेक्स को परमान की जरूरत नहीं होती इस तरह से हमने आपन बोल चाल की भासा में सुना है पर्तेक्स होता है दोस्तों एकदम हमारी आँखों के सामने बिलकुल कलियर कट कोई बात हो वो हमें दिखाई देज़ है उसके अंदर किसी भी तरह की छोपी वी बात ना हो अब देखे इसके अंदर क्या होता है मुख्य रूप से क्या होता है इसके अंदर हम अपनी आत्मा, मन और इंदरी यानि कि जो सेंस होती है हमारी स्रीर के अंदर उनके दोरा किसी चीज को जानना उसे समझना वो क्या होता है पर्टेक्स होता है जैसे कि मान के जलते हैं कि हमारे सामने आग जल रही है यह देखे जैसे हमारे सामने कहीं पर आग जल रही है इस तरीके से तो यह हमे इस तरी के से यानि कि हमारे सामने पर्तेक्स पर्मान हो और जैसे कि किसी को चोट लगी हुई हो तो हम उसको देख ले उसे खून बहता हुआ देख ले तो वो क्या होगा कि वो हमारे सामने पर्तेक्स पर्मान होगा किसी की जैसे हड़ी तूट गई हो हाथ कट गया उंगली क चोट लगी और उसको उसका घ्ड़ी टूट गी तो वो एक पर्टेक्स परमान नहीं है दोस्तों में क्या है कि हमारे सामने परतेक्स वो होता जो हमारी आँखों के सामने हमारी सेंस के सामने जो हो उसे हम परतेक्स परमान कहेंगे और यहां पर आप हिंदी में पढ़ सकते हैं पूरी बात हमने दी हुई है अब देखी आगे है हमारा दोस्तो आगे है अनुमान अनुमान जैसे की जैसे न रूप से पता नहीं चल रहा हो जिसका प्रतेक्स रूप से हमें कुछ पता नहीं चल रहा हो तो वहां पे हम क्या करेंगे अनुमान लगाएंगे भाई हाँ यह हो सकता है यह हो सकता है वहां पे हम अपनी जो थिंकिंग है वो दोड़ाएंगे कि क्या क्या हो सकता है संभावन है वहाँ पे देखेंगे अब देखें जैसे यहाँ पे मैंने एक example दिया हुआ है जैसे यहाँ पे आप देख सकते कि यह धुआ है यहाँ पे इतना धुआ है black black तो यहाँ पे हम हमें नहीं पता कि यहाँ पे आग जलरी है या पटाखो का धुआ है या फिर artificial कोई धुआ है य लेकिन 100% नहीं कह सकते कि यहां पर क्या चीज़े है। देकि यहां पर होने को कुछ भी हो सकता है, जैसे कि किसी मस्षीन के द्वारillar यह थोड़ा गया हो, या फिर यहां पर आग लगी हो, और या फिर यहां पर पटाकें जलाए गये हो, तो कुछ भी यहाँ पे हो सकता है हम केवल और केवल अनुमान लगा सकते है ठीक है और उसके बाद है दोस्तो उसके बाद मैं बताओं आपको उसके बाद है उपमान उपमान का मतलब होता है दोस्तो एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ comparison करके कुछ अर्थ निकालना समझना ठीक है देखे इसके अंदर क्या होता है जैसे कि किसी भी वस्तु को हम दूसरी वस्तु से compare करते हैं और फिर अर्थ निकालने की कोशिश करते हैं तो उसे हम उपमान कहते हैं जैसे कि एक example दो हम जैसे नील गाए हैं अब जैसे मान के चलिए मैं आपको बताओं या कि कोई और किसी को बताए कि मैंने आज एक नील गाएं देखी और वो तो बहुत भाग रही थी तो दूसरा वेक्ति है वो सोचे गा यार नील गाएं कैसी होती है तो वो पहले वाला वेक्ति बताएगा वह जो नील गाएं होती है वो गाएं के जैसी होती है उसके भी चार टांगे होती है और गाएं जैसा सरीर होता है यानि कि वो उसके साथ कमपैरिजन करके वो नील गाएं के बारे में बता रहा है कि नील गाएं कैसी होती है दोनों का कमपैरिजन कर रहा है और similarities उनके अंदर जो समानता है है वो बता के उसे समझाने की कोशिस कर रहा है तो जहां पर comparison करके कोई बात समझाई जाए उसे हम कहते हैं उपमान कहते हैं और दोस्तों यहां पर English Hindi में आप देख लेना क्योंकि कई वार हम Hindi में confused हो जाते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हैं हमारे पास सब्द अब देखिए सब्द परमान के अंदर क्या होता है दोस्तों और इसे वर्वल टेस्टनोमी भी कहते हैं अब देखिए सब्द परमान के अंदर क्या होता है कि इसके अंदर हम किसी के कहे गए सब्दों पे ही विश् करते हैं हमें परतेक्स रूप से नहीं पता होता हम अनुमान भी नहीं लगा सकते वहां पे और परतेक्स रूप से भी हमें नहीं पता होता और उसे हम टेस्ट भी नहीं कर सकते हम केवल और केवल जो व्यक्ति जो बात कह रहा है उसी पे हमें विश्वास करना होता है अब दे कि अगर कोई वेग्यानिक आके हमें ये कहे कि चांद और प्रित्वी के बीच की दूरी इतनी है तीन लाख चुरासी हजार चैर्शो किलोमेटर इन दोनों के बीच की दूरी है तो ये क्या है दोस्तों ये हमें विश्वास करना होगा वेग्यानिक की बातों पे हम खुद वो इसके अंदर पर्टेक्स भी नहीं है, यानि कि डिरेक्टर उपसे हम नहीं देख सकते कि दोनों के अंदर कितनी डिस्टेंस है, नहीं हम इनके अंदर अनमान लगा सकते हैं, और नहीं इसके अंदर उपमान, यानि कि कमपेरिजन कर सकते हैं, इसके अंदर क्या है कि जो विज ग्यानिक ने कह दिया उस पे हम विश्वास कर रखते हैं तो यह होता है हमारे पास सब्द परमानी यानि कि जो व्यक्ति यानि कि कोई व्यक्ति कुछ बात कर रहा है तो उस पे विश्वास कर लेना जैसे कि हमने देखा होगा कि अपने आप हमें बाबा जो लोग बनते हैं व औरूट कैसे हैं? हम केवल उर केवल उनकी बाक्तों पर विस्वास कर लेते हैं. और नंबर फाइब पर आता है दोस्तों, अर्थापती. – अब देखेजं कैसी अडियां किसी ने कई क्या होता है जैसे हम मान के चलते हैं कि एक व्यक्ति है देववत देववत हमने नाम मान लिया इसका देववत दिन में भोजन नहीं करता लेकिन फिर भी वह मोटा है अब देखे जैसे देववत के बारे मैं आपको एक लाइन कहे दू कि देववत दिन में कुछ भी नहीं खा फिर भी खूब मोटा है अब देखे इसके अंदर क्या होगा इस वाक्य में ने खाना तथा फिर मोटा होना इन दोनों कथनों में समने की उत्पति नहीं होती यानि कि ने अब देखे हम यह कहे दे कि कोई व्यक्ति है वो कुछ भी नहीं खाता और फिर भी मोटा है तो दोनों पर हम क्या अर्थ निकाल सकते हैं कि इसने कहा है जो देववता दिन में यानि कि जो डे है डे में भोजन नहीं करता लेकिन फिर वी वो मोटा है तो यहां से क्या अर्थ निकल रहा है यहां से यह अर्थ निकल रहा है कि जो देववता वो नाइट को भोजन करता होगा रात को बहुत कुछ खाता होगा यहां से हम अपनी तरह से एक आंसर निकाल लेते हैं उससे हमें पता चल रहा कि अगर ये इनसार दिन में भोजन नहीं करता तो उसका मतलब सिधी सी बात यह कि ये रात को खाना खाता होगा इसलिए ये मोटा है तो इस तरीके से यानि कि अर्थ जो निकालते हैं उसे हम कहते हैं अर्थापति कहते हैं ठीक है और आगे देखते हैं दोस्तों आगे हमारा लास्ट अनुपलब्धी या अभाओ अब देखी इसका मतलब क्या होता है जैसे नाम सही हमें पता चल रहा अनुपलब्धी या अभाओ यानि कि किसी चीज की अभाओ होने سے, किसी चीज़ की कमी होने से हमें कुछ ग्लाफध हो उसे हम कहते हैं अब तिके इसके अंदर क्या होता है मैं एक्जांपल के थरू आपको एक्जांपल के थरू समझाने की कोशिस करता हूं जैसे कि हम मान के चलते हैं हमें पता चलता है कि हमारे टीचर के पास पैसे नहीं है हमारे टीचर के पास क्या है पैसे नहीं है हमें ये पता चलता है उनके अभाव के बारे में पता चलता है कि उनके पास पैसो का अभाव है इतनी बात हमें पता चलगी तो इससे क्या है कि इससे हम कई और चीजे निकाल सकते हैं कई और अर्थ निकाल सकते हैं जैसे कि अगर इनके पास पैसे नहीं हैं तो इसलिए स्ट्रेस में रहते हैं इसलिए हमें अच्छे से नहीं पढ़ा पाते हैं इसी लिए इनका ज्यादातर लोगों के साथ जगडा होता है तो एक चीज का अभाव का हमें पता चला और उस अभाव से हम कोई अर्थ निकाले या कुछ और समझे तो उसे हम क्या कहेंगे अभाव या फिर अनुपलब्धी परमान कहेंगे तो दोस्तो ये थे आज के हमारे मुखे रूप से छेत रह के परमान इन में से कोश्चन आये है और दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारी आने वाले वीडियोज को सानी से देख सके हैं थैंकियो दोस्तों